नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। प्रिपरेशन जुडिशियल चैनल पे आपका स्वागत है। यह ipc के थर्ड सेशन है। थर्ड सेशन में आपको धारा 107 से लेकर के दो तक का सभी इंपॉर्टेंट mcq कराया जा रहा है। धारा 107 से दो तक का थर्ड सेशन का यह सातवां वीडियो है, जिसमें आज क्वेश्चन नंबर 121 से 140 तक कराया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 से। क्या क्वेश्चन नंबर 121, सामान्य उद्देश्यों को अग्रसर करने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए? ऑप्शन नंबर ए दो व्यक्ति, ऑप्शन बी चार व्यक्ति, ऑप्शन सी पाँच व्यक्ति तथा ऑप्शन डी दस व्यक्ति। तो क्वेश्चन आपको UPPCS 1992 में पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बता दूँ, सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने के लिए कम से कम पाँच व्यक्ति होना चाहिए। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि सामान्य उद्देश्य के लिए कितना व्यक्ति चाहिए होता है, कम से कम पाँच व्यक्ति। तो मैं बता दूं आपको, दंगा करने के लिए जो IPC section 159 में बताया गया उसके लिए कम से कम चाहिए होता है दो व्यक्ति, तथा बलवा करने के लिए जो IPC section 146 में बताया गया उसमें चाहिए होता है कम से कम पाँच व्यक्ति, तथा साथ ही साथ डकैती के लिए चाहिए होता है कम से कम पाँच व्यक्ति। ओके, मैं आपको, आपको बता दूँ, सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए, तो यह होना चाहिए कम से कम पाँच व्यक्ति। क्वेश्चन नंबर 121 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसका व्याख्या देख लेते हैं। विधि विरुद्ध जमाव हेतु आवश्यक है कि वे पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति हों। अतः भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के अधीन सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए, कम से कम पाँच व्यक्ति होने चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 122। क्या 122 में विधि विरुद्ध जमाव से अभिप्राय, अर्थात विधि विरुद्ध जमाव से क्या अभिप्राय है? ओके, ऑप्शन नंबर ए पाँच या अधिक व्यक्तियों का जमाव, ऑप्शन बी पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों का घातक हथियारों के साथ जमाव, ऑप्शन सी अपराध कारित करने के सामान्य उद्देश्यों से पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों का जमाव, ऑप्शन डी अपराध कारित करने के सामान्य आशय से कम से कम दो व्यक्ति का जमाव। ये क्वेश्चन आपको राजस्थान प्री 2013 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बता दूं, विधि विरुद्ध जमाव से तात्पर्य है कि अपराध कारित करने के समान उद्देश्य से पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों का जमाव। क्वेश्चन नंबर 122 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 123। क्या है 123 में? भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास IPC section 149 में क्या है? ओके, ऑप्शन नंबर ए एक घोषणात्मक प्रावधान है, ऑप्शन बी एक भिन्न अपराध उत्पन्न करती है, ऑप्शन सी साक्ष्य का एक नियम है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो मैं आपको बता दूं ipc के सेक्शन 149 क्या है, IPC section 149 एक भिन्न अपराध उत्पन्न करता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 123 आपको पूछा जा चुका है, उत्तराखंड पीसीएस 2008 के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। ओके, चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास एक विशिष्ट अर्थात भिन्न अपराधों की निर्मित करता है, जबकि धारा 34 साक्ष्य के एक नियम का प्रावधान करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 124। क्या 124 में भारतीय दंड संहिता की धारा 34 क्या है? ऑप्शन नंबर ए मौलिक अर्थात सारभूत अपराध कायद करती है, ऑप्शन बी साक्ष्य विधि का एक नियम है, ऑप्शन सी दोनों ए एवं बी, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अभी मैंने बताया था क्वेश्चन वन ट्वेंटी थ्री के व्याख्या में बताया था कि साक्ष्य चौंतीस ipc के सेक्शन चौंतीस क्या है, तो ipc के सेक्शन थर्टी फोर बताया गया साक्ष्य विधि का साक्ष्य की एक नियम का प्रावधान करता है। Okay, question number one twenty four का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number one twenty five. One twenty five में क्या करना है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। सूची एक में क्या धारा बताया गया है तो सूची दो में उपबंध बताया गया है। कौन से सेक्शन में कौन से उपबंध बताई गई है, यही पूछा जा रहा है। ओके, चलिए मैं बतला देता हूँ कौन से सेक्शन में क्या बातें बताया गया है। ओके, तो आपको बताया गया है 149 में, 149 में क्या बताया गया है, सामान्य उद्देश्य बताया गया है। ओके, एंड आपको बताया गया है 84 सेक्शन में, 84 में क्या बताया गया है, चित्त विकृति बताया गया है। एंड 34 में क्या बताया गया है, 34 में बताया गया है सामान्य आशय। देखिए सामान्य आशय बताया गया है 34 में तथा सामान्य उद्देश्य को बताया गया है 149 में। यह प्रीवियस वीडियो में भी बताया जा चुका है। ओके, एंड आपको बता दूँ 76 सेक्शन में क्या बताया गया है, 76 में तथ्यों को भूल बताया गया है। ओके, इसका अकॉर्डिंग देख लिया जाए आंसर क्या है, ए का हो गया 4, बी का 3, सी का 1 एंड डी का 2। इसके हिसाब से सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर 125 पूछा जा चुका है, यूपी सिविल जज 2014 तथा यूपी स्पेशल 2003 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। ipc section 149 सामान्य उद्देश्य से संबंधित है, जबकि धारा 84 चित्त विकृति के सामान्य अपवाद से, वही धारा 34 सामान्य आशय से तथा धारा 76 क्या है, तथ्य के भूल के अपवाद से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 क्या है, 126 में क एक लोक सेवक के काम में बाधा डालता है, जो एक लोक सेवक होने के नाते अपने कर्तव्य का निर्वहन करता हुआ एक बलवे को दबाने का प्रयास करता है। भारतीय दंड संहिता के किस धारा के अधीन वह दंडित होगा? ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 151, ऑप्शन बी धारा 152, ऑप्शन सी धारा 153 तथा ऑप्शन डी धारा 154। तो क्वेश्चन राजस्थान एपीओ 2015 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बता दूँ क क्या है, एक लोक सेवक को काम करने में बाधा डालता है, जो लोक सेवक होने के नाते अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए एक बल बलवा को दबाने का प्रयास करता है। ओके, तो जो व्यक्ति उस लोक सेवक को काम में बाधा डालता है वह कौन से धारा के अधीन दंडनीय होगा? तो मैं आपको बता दूं वह व्यक्ति ipc section 152 के अधीन क्या होगा, दंडनीय होगा। यह क्वेश्चन आपको राजस्थान एपीओ 2015 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ।
ipc के सेक्शन 152 के अनुसार जो कोई ऐसे किसी लोक सेवक पर जो विधि विरुद्ध जमाव को बिखरने का या बलवा या दंगा को दबाने का प्रयास ऐसे लोक सेवक के नाते अपने कर्तव्य के निर्वहन में कर रहा हो, हमला करेगा या उसको हमला की धमकी देगा या उसके संक सम या उसके काम में बाधा डालेगा या बाधा डालने का प्रयत्न करेगा या ऐसे लोक सेवकों पर आपराधिक बल का प्रयोग करेगा या करने की धमकी देगा या करने का प्रयत्न करेगा, वह दोनों में से किसी बात की कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। ओके, तो मैं आपको बता चला दूँ, जो कोई व्यक्ति लोक सेवक को उसके कार्य में बाधा डालता है, जो वह विधिक रूप से कर्तव्य करने के लिए बाध्य है, तो वह व्यक्ति जो बाधा डालता है उसे ipc section 152 के तहत दंडित किया जाएगा। ओके, साथ ही साथ मैं बतला दूँ ipc के अन्य सेक्शन में क्या बताया गया है, तो 151 में बताया गया कि पाँच या अधिक व्यक्तियों के जमाव को बिखरने का समादेश दिए जाने के पश्चात उसमें जानते हुए सम्मिलित होना या बने रहना, यह बातें बताई गई है ipc section 151 में। और 153 में क्या बताया गया है, बलवा करने के आशय से स्वेच्छा से प्रकोपन देना यदि बलवा किया जाए, यदि बलवा न किया जाए। ओके, बात बताया गया आपको 153 में। ओके, एंड 154 में क्या बातें बताई गई है, तो ipc section 154 में बताया गया है कि उस भूमि का स्वामी या अधिभोगी जिस पर विधि विरुद्ध जमाव किया गया है, बात बताई गई है ipc section 154 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 127। 127 में क्या है, भारतीय दंड संहिता के निम्न में से किस धारा में मूल वंश, जन्म स्थान, निवास स्थान, भाषा इत्यादि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता का संप्रवर्तन और सौहार्द बनाने पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला कार्य करना अपराध बताया गया है? यह ipc के कौन सेक्शन में बताया गया। ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 153 में, ऑप्शन बी धारा 153 ए में, ऑप्शन सी धारा 153 क क में, ऑप्शन डी धारा 153 में। ओके, मैं आपको बतला दूँ यह क्वेश्चन आपको यूपी सिविल जज 2016 तथा M P A D P O 2008 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कौन सा सही आंसर होगा, यहाँ पर सही आंसर होगा ipc section 153 क। ओके, क्वेश्चन नंबर 127 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलिए मैं इसका व्याख्या से इसे स्पष्ट कर देता हूँ। भारतीय दंड संहिता की धारा 153 क में धर्म, मूलवंश, जन्मस्थान, निवास स्थान, भाषा इत्यादि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता का संप्रवर्तन और सौहार्द बनाए रखने पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले कार्य के लिए दंड का प्रावधान है। तीन वर्ष तक का कारावास या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 128। क्या 128 में वन ट्वेंटी एट में पूछा जा रहा है कि भारतीय दंड संहिता की धारा वन फिफ्टी थ्री क क को अर्थात ए ए को निम्नलिखित में से किस आपराधिक विधि संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय भारतीय दंड संहिता में अंतःस्थापित किया गया था। ओके, अर्थात क्वेश्चन यह है कि ipc के section 153 ए ए किस वर्ष ipc में जोड़ा गया था। ओके, ऑप्शन नंबर ए 2001 के अधिनियम में से, ऑप्शन बी 2003 के अधिनियम से, ऑप्शन सी 2005 के अधिनियम से तथा ऑप्शन डी 2006 के अधिनियम से। यह क्वेश्चन आपको उत्तराखंड पीसीएस 2013 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। मैं आपको बतला दूँ यह 2005 के अधिनियम से जोड़ा गया। Okay, question number 128 का सही आंसर हो रहा है ऑप्शन नंबर सी। ओके, चलिए इसका व्याख्या देख लेते हैं। आपराधिक विधि संशोधन अधिनियम 2005 द्वारा भारतीय दंड संहिता में धारा 153 क क को अंतर्स्थापित किया गया है, जिसमें किसी जुलूस में जानबूझकर आयुध जाने या किसी सामूहिक ड्रिल या सामूहिक परीक्षण का आयुध सहित संचालन या आयोजन करना या उसमें भाग लेना दंडनीय अपराध बनाया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 129। क्या 129 में राष्ट्रीय अखंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले लांछन प्रख्यान का उपबंध भारतीय दंड संहिता के निम्नलिखित कौन सी धारा में किया गया है? ऑप्शन नंबर ए धारा 154 बी, ऑप्शन बी हो गया आपको धारा 153 ए, ऑप्शन सी 153 बी तथा ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन आपको उत्तराखंड apo 2015 में पूछा जा चुका है। मैं आपको बता दूँ राष्ट्रीय अखंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला लांछन प्रख्यान का उपबंध भारतीय दंड संहिता के धारा 153 बी के अंतर्गत आ जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 129 पूछा जा, जा चुका है आपको उत्तराखंड apo 2010 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। राष्ट्रीय अखंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला लांछन प्रख्यान या उपबंध भारतीय दंड संहिता की धारा 153 ख में वर्णित है, जबकि धारा 153 क में धर्म, मूल वंश, जन्म स्थान, निवास स्थान, भाषा इत्यादि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच में शत्रुता का संप्रवर्तन और सौहार्द बनाने पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला कार्य तथा धारा वन वन फिफ्टी फोर में उस भूमि के स्वामी या अधिभोग के दायित्व का उल्लेख है जिस पर विधि विरुद्ध जमाव किया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 130 क्या 130 में निम्नलिखित में से भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा आपराधिक विधि में प्रतिनिधिक दायित्व को स्वीकार करता है? अर्थात ipc को कौन से सेक्शन है जो आपराधिक विधि में प्रतिनिधिक दायित्व को स्वीकारता है? ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 154, ऑप्शन बी धारा 155, ऑप्शन सी धारा 156 तथा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। यह क्वेश्चन आपको पीपीएस पीसीएस 1996 में पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बतला दूँ कि वह कौन सा धारा है जो आपराधिक विधि में प्रतिनिधिक दायित्व को स्वीकार करता है। तो उपरोक्त सभी धारा अर्थात ipc पीसी ipc के section 154, 155 एंड 156 सभी की धाराएँ क्या है जो आपराधिक विधि में प्रतिनिधि दायित्व को स्वीकार करता है। ये क्वेश्चन आपको यूपीपीसीएस 1996 में उन्नीस सौ छियानवे में पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ चौवन, एक सौ पचपन तथा एक सौ छप्पन दांडिक विधि में प्रतिनिधित्व दायित्व को स्वीकार करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 131, क्या है 131 में? भारतीय दंड संहिता के निम्नलिखित धाराओं में से कौन सी धारा प्रतिनिधि दायित्व से संबंधित है? सेम क्वेश्चन है, बस दूसरे तरीके से पूछ रहा है। ओके, शायद ये पूछ रहा है कि ipc के सेक्शन, ipc में वो कौन सेक्शन है जो प्रतिनिधि दायित्व से संबंधित है? ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 120 ए, ऑप्शन बी धारा 121, ऑप्शन सी धारा एक सौ चौवन, तो ऑप्शन डी धारा 159। क्वेश्चन आपको यूपीएफपी 2002 तथा उत्तराखंड सिविल जज 2009 में पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बता दूं ipc के कौन सी धारा में प्रतिनिधि दायित्व को बताया गया है। धारा एक सौ चौवन, एक सौ पचपन तथा एक सौ छप्पन में क्या बताया गया है? प्रतिनिधि दायित्व को बताया गया है। तो एक सौ चौवन, पचपन, छप्पन में से इसमें कौन है? धारा एक सौ चौवन, अर्थात इसका सही आंसर हो गया option number C. Okay, question number one thirty one का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। ipc के सेक्शन 154 प्रतिनिधि दायित्व के सिद्धांत से संबंधित है। यह धारा प्रतिनिधि उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर कार्य करते हुए भूस्वामी अथवा भूमि के कब्जे को दंड के योग्य बनाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 132, क्या 132 में भारतीय दंड संहिता के निम्नलिखित में से कौन सी धारा में रेस्पेंडेंट सुपेरियर सिद्धांत का आपराधिक विधि में विस्तार किया गया? अर्थात ipc के वह कौन सा सेक्शन है जिसमें रेस्पेंडेंट सुपीरियर सिद्धांत को आपराधिक विधि में क्या किया गया, समाहित किया गया, अर्थात प्रतिनिधित्व दायित्व को समाहित किया गया। ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 121 में, ऑप्शन बी धारा 159 में, ऑप्शन सी धारा 120 ए में तथा ऑप्शन डी धारा 154 में। तो मैं आपको बता चुका हूँ प्रतिनिधित्व दायित्व ipc के कौन कौन से धारा में, धारा 154, 155 एंड 156। इसमें क्या है क्वेश्चन, इसमें ऑप्शन में क्या है section 154। Okay, question number 132 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है, यूपी सिविल जज 2015 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 132। क्या है 132 में? प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत प्रथम बार निर्णय किया गया था, अर्थात प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत का प्रथम बार कब निर्णय किया गया था, किस केस में निर्णय दिया गया था? Okay, option number A R बनाम हिंगिस के बाद में, ऑप्शन बी आर बनाम स्टीफन के बाद में, ऑप्शन सी आर बनाम टाल्सन के बाद में, ऑप्शन डी आर बनाम प्रिंस के बाद में। ओके, प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत प्रथम बार निर्णित किया गया था आपको आर बनाम हिंगिस के बाद में प्रतिपादित किया गया था। ये क्वेश्चन आपको यूपीएपीओ दो हज़ार पाँच या दो हज़ार सात में क्रमशः पूछा जा चुका है। चलिए मैं आपको उसके व्याख्या में बतला देता हूँ। प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत सर्वप्रथम आर बनाम हिंगिस सत्रह सौ तीस के बाद में प्रतिपादित किया गया था। इस सिद्धांत को ipc के सेक्शन वन एक सौ चौवन तथा एक सौ पचपन में व्याख्यात किया गया है। आर बनाम प्रिंस अठारह सौ सत्तावन का मामला अपहरण से तथा आर बनाम टाइल्सन जो एटी एटी नाइन का मामला है वह द्विविवाह से तथा आर बनाम स्टीफन का मामला जो एटी एटी फोर में आया था वह आवश्यकता के सिद्धांत अर्थात ipc section eighty one से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फोर क्या है वन थर्टी फोर में? निम्नलिखित में से भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा दंड की परिभाषा करता है? ओके, सॉरी दंगा की परिभाषा करता है। ipc के कौन सा सेक्शन है जो दंगा की परिभाषा करता है? ओके, ऑप्शन नंबर ए धारा 159, ऑप्शन बी धारा 160, ऑप्शन सी धारा 161 तथा ऑप्शन डी धारा 148। अर्थात ipc का कौन सा सेक्शन है जो अफरे अर्थात दंगा की परिभाषा करता है, कौन सा सेक्शन में बताया गया? क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है, उत्तराखंड सिविल जज 2009 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, मैं आपको बता दूं दंगा की परिभाषा ipc section 159 में दिया गया। ओके, तो दंगा से संबंधित कुछ बात मैं बतला दूँ। दंगा क्या होता है? जब दो या दो से अधिक व्यक्ति लोक स्थान में लड़कर लोक शांति में विघ्न डालते हैं तब यह कहा जाता है कि वे दंगा करते हैं। ओके, दंगा में कम से कम कितना व्यक्ति होना चाहिए? दो या दो से अधिक, अर्थात कम से कम दो व्यक्ति तो होना ही चाहिए। मैं फिर आपको बतला दूं विधि विरुद्ध जमाव में कितना व्यक्ति होना चाहिए। IPC section one fifty one forty one में बताया गया विधि विरुद्ध जमाव, विधि विरुद्ध जमाव में कम से कम पाँच व्यक्ति होना चाहिए तथा दंगा में दो व्यक्ति एंड आपको बलवा में पाँच व्यक्ति हैं तथा अपहरण सॉरी आपको आपको डकैती में कितना व्यक्ति होना चाहिए? डकैती में कम से कम पाँच व्यक्ति होना चाहिए। ओके, क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका था उत्तराखंड सिविल जज 2009 के एग्जाम में पूछा जा, जा चुका है कि दंगा की परिभाषा ipc section 159 में बताया गया। ओके, चलिए मैं इसका व्याख्या देख लेता हूँ। भारतीय दंड संहिता के धारा में दंगा की परिभाषा 159 में दिया गया है, जबकि धारा 160 में दंगा के दंड तथा धारा 161 में लोक सेवक के द्वारा परितोषण लिया जाना तथा धारा 148 में घातक आयुध से सुसज्जित होकर बलवा करने के संबंध में उपबंध किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 135। क्या है 135 में निम्नलिखित कथन में से कौन सा एक सही नहीं है? अर्थात नीचे जो कथन दिया गया है इसमें से कोई एक कथन होगा जो सही नहीं है उसी को सेलेक्ट करना है। ओके, ऑप्शन नंबर ए, एक सभा जब इकट्ठा हुई तब गैर कानूनी नहीं थी, बाद में एक गैर कानूनी सभा बन सकती है। ऑप्शन बी, अपहरण को कारावास से दंडित किया जाएगा जो सात वर्ष तक का विस्तारित किया जा सकता है। ऑप्शन सी, अन्य व्यक्ति के चरित्र पर आरोप लगाना मानहानि नहीं है बशर्ते आरोप सच्चाई से लगाया जाए। ऑप्शन डी, एक दंगे में न्यूनतम तीन व्यक्ति शामिल होते हैं। ओके, एक दंगे में न्यूनतम तीन व्यक्ति शामिल होते हैं, ये बोल रहे हैं। छत्तीसगढ़ क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ 2015 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो मैं आपको बता दूँ निम्नलिखित में कौन सा जो है एक जो है सही नहीं है। तो सही कथन नहीं है, वह है दंगा में न्यूनतम तीन व्यक्ति शामिल होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। जबकि क्या है, दंगा में कम से कम दो या दो से अधिक व्यक्ति होना चाहिए, क्योंकि इसमें बोल रहा है तीन व्यक्ति। तो इसका गलत आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। ओके, चलिए मैं इसका व्याख्या देख लेता हूँ। IPC के सेक्शन 151 के स्पष्टीकरण के अनुसार सत्य है, ऑप्शन नंबर ए। ओके, तथा ऑप्शन बी क्या होगा, धारा तीन सौ तिरसठ के अनुरूप सत्य है, तथा ऑप्शन सी क्या है, धारा 499 का अपवाद ए के अनुसार सत्य है, किंतु कथन दिया अर्थात ऑप्शन डी 159 के अनुरूप नहीं है, क्योंकि IPC section 159 में जो दंगा बतलाया गया है उसमें बताया गया है कि दंगा में दो या दो से अधिक व्यक्ति अधिक दो या दो से अधिक व्यक्ति क्या आवश्यक है, अतः दंगे में न्यूनतम दो व्यक्ति शामिल हो सकते हैं, न कि तीन व्यक्ति। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 136 क्या है? 136 में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, अर्थात सत्य कथन नहीं है, उसी को सेलेक्ट करना है। ओके, चलिए देखते हैं। बलवा करना और दंगा भारतीय दंड संहिता की धारा 146 और 159 में क्रमशः परिभाषित है। ऑप्शन बी, बलवा अवश्य ही लोक स्थान पर होना चाहिए, दंगा किसी भी स्थान पर हो सकता है। ऑप्शन सी, बलवा करना दो व्यक्ति बलवा करना दो वर्ष तक के कारावास से दंडनीय है, दंगा एक माह तक के कारावास से दंडनीय है। ऑप्शन डी, बलवा पाँच या अधिक व्यक्ति द्वारा होता है, दंगा दो या अधिक व्यक्ति द्वारा होता है। क्या है, कौन सा कथन सत्य नहीं है, अर्थात इसमें से जो गलत कथन है उसी को सेलेक्ट करना है। तो मैं आपको बतला दूं गलत कथन कौन है, बलवा अवश्य ही लोक स्थान पर होना चाहिए, दंगा किसी भी स्थान पर हो सकता है। यह क्या है, यह गलत है। ओके, दंगा किसी भी स्थान पर नहीं हो सकता है, दंगा हो सकता है आपको लोक स्थान या सरकारी स्थान या सार्वजनिक स्थान पर हो सकता है, न कि दंगा किसी स्थान पर। ओके, क्वेश्चन नंबर 136 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है, यूपीएपी 2005 या 2007 में क्रमशः पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या बतला देता हूँ। भारतीय दंड संहिता की धारा अर्थात IPC section 146 तथा 159 बलवा तथा दंगा को परिभाषित करता है। धारा 147 तथा 160 के अनुसार बलवा तथा दंगा क्रमशः दो वर्ष और एक माह तक के कारावास से दंडनीय है। धारा 146 के अनुसार जब किसी विधि विरुद्ध जमाव द्वारा या उसके किसी सदस्य द्वारा ऐसे जमाव के सामान्य उद्देश्य के अग्रसरण में बल या हिंसा का प्रयोग किया जाता है तो वे बलवा होता है। जबकि धारा 159 के अनुसार जबकि दो या अधिक व्यक्ति सार्वजनिक स्थान पर लड़कर लोक शांति भंग करते हैं तो वे दंगा करते हैं, यह कहा जाता है। ओके, लोक स्थान पर, ओके, लोक स्थान अर्थात सरकारी अर्थात सार्वजनिक स्थान पर दंगा सार्वजनिक स्थान पर होता है, न कि दंगा किसी भी स्थान पर हो सकता है। ओके, प्राइवेट स्थान पर दंगा नहीं होता, केवल और केवल सार्वजनिक स्थान पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 137। क्या है 137 में उस कथन को निर्दिष्ट कर जो गलत है, अर्थात इसमें भी क्या करना है, गलत कथन को सेलेक्ट करना है। ओके, ऑप्शन नंबर ए, किसी व्यक्ति को सदोष हानि कारित करने के लिए साशय संपत्ति का नाश दृष्टि है। ऑप्शन बी, किसी व्यक्ति को साशय कोई क्षति कारित करने के भय में डालकर तथा द्वारा उसे कोई संपत्ति प्रदान करने के लिए बेईमानी पूर्वक उत्प्रेरित करना उद्यापन है। ऑप्शन सी, पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों द्वारा संयुक्त रूप से लूट करना डकैती की कोटि में आता है। ऑप्शन डी, दो या दो से अधिक व्यक्ति कहीं भी झगड़ा कर सकता है, कहीं भी झगड़ा करता है तो वे दंगा कारित कर सकता है। Okay, question number one thirty seven में सही आंसर क्या है, कौन है, अर्थात गलत को इसमें सेलेक्ट करना है। मैं इसमें गलत को है तो ऑप्शन नंबर डी। मैं आपको बता दूँ, दो या दो से अधिक व्यक्ति द्वारा दंगा तो किया जाता है, ऐसा ही है, परंतु दो या दो से अधिक व्यक्ति कहीं भी झगड़ा कर रहा है, अर्थात किसी भी स्थान पर, तो मैं आपको बतला दूँ दंगा किसी भी स्थान पर नहीं होता है, केवल और केवल सार्वजनिक स्थान पर अर्थात सरकारी अर्थात लोक स्थान पर ही दंगा होता है, न कि किसी भी स्थान पर। किसी भी स्थान के अंतर्गत प्राइवेट स्थान भी आ जाता है। दंगा प्राइवेट स्थान पर कभी भी नहीं होता, वह केवल और केवल सार्वजनिक स्थान पर ही होता है। ओके, तो इसमें क्या था ऑप्शन डी में? ऑप्शन डी में था कि दो या दो से अधिक व्यक्ति कहीं भी झगड़ा करता है तो दंगा कारित करता है, कहीं भी नहीं, केवल और केवल लोक स्थान पर अर्थात सार्वजनिक या सरकारी स्थान पर। मैं ये क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है, एमपी सिविल जज 2002 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या देख लेता हूँ। उक्त विकल्पों में से केवल विकल्प डी गलत है, क्योंकि भारतीय दंड संहिता की धारा 159 के अनुसार जबकि दो या दो से अधिक व्यक्ति लोक स्थान में लड़कर लोक शांति में बाधा डालता है, यह कहा जाता है कि वे दंगा करते हैं। इस प्रकार दंगा का अपराध गठित करने हेतु झगड़ा किसी सार्वजनिक स्थान में होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 138। क्या है 138 में? IPC के सेक्शन 138 में बताया गया है कि सॉरी क्वेश्चन 138 क्या है, भारतीय दंड संहिता की धारा 159 में दंगे के अपराध के लिए व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या है। ओके, अर्थात IPC section 159 के अकॉर्डिंग दंगा में आपको कम से कम कितने व्यक्ति होना चाहिए, अभी इसको बताया जा चुका है। देखिए दूसरे दूसरे तरीके से कुछ आयोग कैसे क्वेश्चन सेट करता है। ओके, चलिए मैं आपको बतला देता हूँ। ऑप्शन ए पाँच व्यक्ति होना चाहिए, ऑप्शन बी दो व्यक्ति होना चाहिए, ऑप्शन सी चार व्यक्ति तथा ऑप्शन डी सात व्यक्ति। तो आपको पता हो चुका होगा दंगा में कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 138 का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन आपको उत्तराखंड पीसीएस जे 2009 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए next question, question number 139 क्या है इसमें? निम्नलिखित में से किससे दंगा का अपराध नहीं होता? निम्नलिखित में से किससे दंगा का अपराध नहीं होता है? ओके, ऑप्शन नंबर ए पाँच या अधिक व्यक्ति से नहीं होता, ऑप्शन बी झगड़ा से नहीं होता है, ओके, ऑप्शन नंबर सी एक लोक स्थान पर नहीं होता है, ऑप्शन नंबर डी लोक शांति को। ओके, तो किस स्थिति में क्या होता है, अर्थात निम्नलिखित में से किससे दंगा का अपराध नहीं होता। तो मैं आपको बतला दूं दंगा का अपराध पाँच या अधिक व्यक्ति से नहीं होता। दंगा का अपराध कम से कम दो व्यक्ति के होना चाहिए, पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति का नहीं। Okay, question number one thirty nine आपको पूछा जा चुका है, उत्तराखंड पीसीजे 2012 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए मैं इसका व्याख्या बता देता हूँ फिर से। ipc के सेक्शन 159 में दंगा को परिभाषित किया गया है, जिसके अनुसार जबकि दो या दो से अधिक व्यक्ति लोक स्थान में लड़कर अर्थात झगड़ा करके लोक शांति में विघ्न डालता है, तब यह कहा जाता है वह दंगा करता है। अतः स्पष्ट है कि इस अपराध में पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति होना अनिवार्य तत्व नहीं है। दंगा में केवल और केवल अर्थात कम से कम दो व्यक्ति होना चाहिए, दो या दो से अधिक हो सकते हैं। Okay, question number one thirty nine complete and one forty देखते हैं। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, देख लेते हैं। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक सार्वजनिक स्थान पर लड़ते हैं तथा लोक शांति भंग करता है तो वे दोषी होंगे। ऑप्शन नंबर ए बलवे के, ऑप्शन बी लूट के, ऑप्शन सी दंगा के, ऑप्शन डी कोई अपराध नहीं है। ओके, मैं आपको बतला दूं, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक सार्वजनिक स्थान पर लड़ता है तथा लोक शांति भंग करता है तो वे दोषी है। तो वे किस अपराध के दोषी है? तो वो दंगा के दोषी है। इसीलिए क्योंकि दंगा के लिए क्या क्या आवश्यकता होता है आपको बतला दूं, दंगा के लिए कम से कम दो व्यक्ति होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, दूसरा लोक स्थान पर होना चाहिए, उससे क्या होना चाहिए, लड़ने के परिणाम स्वरूप लोक शांति भंग, लोक शांति भंग होना चाहिए। ओके, तो इसमें सभी आवश्यक तत्व हैं, जैसे क्या हो गया, दो या दो से अधिक व्यक्ति है ही, सार्वजनिक स्थान भी है, तथा इसमें क्या होता है, लोक शांति भंग भी होता है, तो ये क्या हो जाता है, यह दंगा के अपराध हो जाता है। Question number one four zero का अर्थात वन फोर्टी का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। यह क्वेश्चन आपको ऑप्शन नंबर सी अर्थात दंग, दंगा। ओके, यह क्वेश्चन आपको यूपीएपीओ और उत्तराखंड सिविल जज 2015 में, में भी पूछा जा चुका है। अपना कीमती समय मेरे साथ साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching.